ये लोग तो इतने फुक्रे हैं कि छोड़िये आप लोग खुदी देख लीजिए ये रहा फिल्म का हीरो थीरू, उम्र, छोड़िये काफी सालों से सब को एक ही बता रहा है काम, मैट्रिमोनी, सीधे शब्दों में कहें तो शादी करवाने वाला ब्रोकर इस बिजनस में ये क्यों उत्रा? क्योंकि इसको कहीं भी नौकरी नहीं मिली और नौकरी क्यों नहीं मिली? आप समझ ही कहोंगे, of course क्योंकि इसके पास कोई धंकी डिगरी नहीं है और जो खुद को हिरोईन समझ रही है, वो कौन है? खुद ही देख लीजे ठीरू, वो ना हमारी मेट्रिमोनी में एक नहीं लड़की ने अपलाई किया है, उसके लिए मैच चून के है चलो प्यार अलग है, दोस्ति अलग है मुझे तुम्हें कोई इंट्रेस्ट नहीं है, मुझे जैसी लड़की चाहिए, तुम ऐसी बिल्कुल नहीं हो तुम चाहे किसी से भी प्यार कर लो, लेकिन तुम्हारी बैक अप आप्शन तुम्हारा स्टेपनी लवर तो मैं ही हूँ सेकेंड हैंड गाड़ी लेते वक्त भी लोग कई बार सोचते हैं, लेकिन ये इतना बड़ा लुखा है कि सेकेंड हैंड लवर एकसेप्ट करने को भी तयार है, इसका नाम है आकाश अब आप मिलेंगे थीरू की खतरनाक फैमिली से पापा, कौन सा अरजंट काम है, मजे ऑफिस से क्यों बुला है, तु शहर के हर कुवारे लड़के के लिए दोलन रूटता रहता है न, लेकिन आज मैंने तेरे लिए एक लड़की ढूंडी है, लड़की देखकर तु चौंक जाएगा, इस लड़की की शादी तो मैंने ए लगा दी तो लोगों को पता चल जाएगा ना तेरी मा बहरी है, और गला भाड़कर इतना पागल होता है, लेकिन एकी फैमिली में तीन पागल, आप पहली बार देख रहे होंगा, वाँ एक फाई रखी थी, कहां चली गई, बातरूम की टैल से पानी लीक हो रहा है, यह है इस फिल्म में इनका काफी वजन्दार रोल है, वैसे तो यह दिल्ली से है, लेकिन चन्नाई में रहते हैं बोलते हुए हिचकी चार्ट हो रही है कि पुतर ते ले दिल थोड़ा नाच जुक है, इसलिए अगले 10-15 दिन में, क्या, 10-15 दिन में मैं मर जाओंगी, ही, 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 मरने वाली है, जान के, खुशी से नाच रहे हैं, तु, मेरी मौत मैं तो नहीं देख प पेंसिल छिलते समय ब्लेड से कड़ गया था काफी खुन निकल गया सेप्टिक ना हो जा इसलिए मैंने पट्टी कर ली है अब पीन किलर भी खा ली है टेटनस का इंजेक्शन लगा दो आई मीज एटीस लगा दो तुम खुद ही लगा लो ना ओके डॉक्टर इंजेक्शन दो मैं खुद लगा लूगा नर्स इनको एटीस का इंजेक्शन लगा और सुबह खाने के लिए साथ में टीटी इंजेक्शन भी रेडी अरे यह नाड़ी इतने टिक टिक क्यों कर रही है वो मेरी घड़ी है नर्स इसे वो एंटीबाइटिक दो सुबह खाली पेट मत खाले ना शर्ट डाल कर खालूंगा अरे तु कौन है यार आइम धीरू आइम डॉक्टर रामा कृष्णा डॉक्टर क्या करने हो दोर दोराय जान निकल जाएगी बच्ची की पैंसिल छीलते समय जरासी लग गई और उ हो गई है वहाँ जो यलो सूट में जा रही है ना वही लड़की है वह पैंसिल उस लड़की को ऐसे क्यों खोर रहे हो उसे जानते हो क्या मैंने उसे पहली बार एक मंदिर में देखा था एक बुड़ी औरत पर उसका उमरता प्यार देखकर मैं चकित रह गया अरे बेटा वो तो उसकी दादी तक नहीं है वृत दाश्रम में रहने वालों को शहर लाकर उन्हें नए कपड़े देती है और उन्हें वो बेचारी अपने हाथों से खाना भी खिलाती है सच कह रहा हूँ मैं उस लड़की से बहुत प्यार करता हूँ सर एक दिन पुरा शहर बन था ओटो बस कुछ भी नहीं चल रहा था उस समय मैं बस सोच रहा था कि उसे कैसे पटाओ की तभी हम लोग बहुत आगे तक निकल चुके हैं तो कैसे भी टैक्सी पेकड़कर आजा बेचारी की सहलिया आगे निकल गई और वो अकेली बाजार में फस गई तबी मुझे सडक पर खड़ी एक बुलेट दिखाए दी ऐसा फिल हुआ जैसे एक भुके के सामने शाही पलीर परोज दिया हो सर आपकी बुले मस्त तेजी से चल रही मेरी प्रेम गाथा को भगवान ने अचानक से ब्रेक मार दिया और हमारा एक्सिडेंट होगे आखे खोल कर देखा तो ऐसा लगा वो तल्ली वोकर गिर पड़ी है मेरा मतलब है वो नदी के पानी में गिर गई थी तुम्हारी वज़े से मेरी शॉडेक साइट से फूरी तरह फट गई है अच्छा अच्छी आपके बचपन की फोटो है तो दो अरे रुको तो एए एए है आए है से टूले एए! ईह मिरफ एवन, इदुले वॉन! है? है? हुँछ एए क्या चिल रहा है बॉस इतनी इजी बॉल पर आउट हो जाने का में शोब मना रहा था कि अचानक भगवान ने अगले होवर में ही गुज्जु भाई पुश्पराज को फाल्तु बुलर के रूप में भेज दिया कि मेरी घरवारी की इंजोट किसने लूटी किसने एक्सक्यूज मी आप लोग किसी ड्रामा कंपनी से था ना के मेरी बुलेट ही मेरी बीवी समान है तुमीं इसे लेकर आयो ना तुमारी बीवी का मैंने थोड़ा फाइदा उठा लिए अच्छा मेरी बीवी का तुने फिर उसके दोस्त उसे लेने आ गए कलर्स के किसी सूपर हिट सीरियल की तरह चलने वाली मेरी प्रेम कहानी एक ही एपिसोड में खत्म हो गई अच्छा तो उसे बताया तुम उसे प्यार करते हो वो कुछी दिन की महमान है ना इसलिए वो अपना प्यार शायद मुझसे चुपा रहे है यह सर उस सब की चिंता तुम मत करो उस लड़की को मना कर सीधे मेरे पास आकर I love you मतलब तुमारे पास आकर I love you कहलवाना मेरी जि शीवानी जो कुछी दिनों में हम सब को छोग के चली जाएगी वह मेरी बहुत अच्छी दोस्तारी हम उसे बचा लेंगे मुझे पूरा फरोसा है उसकी ऑपरेशन के लिए जितना भी खर्चा होगा वो सारा हमारी असोसियेशन उठाएगी सारा माडम हां सारा बोल रही हो कहिए दस्तारी को पॉंगल के तयोहार वाले दिन हमने मंदर में पूजा रखी है रोटरी क्लब की तरफ से सोशल सर्विस के लिए आपको सम्मानत करना जाते हैं बहुत बहुत शुक्रिया मैं तो खुद मंदर दर्शन के लिए जाना ही जाती थी लेकिन भगवान ने अब कितनी आसानी से यह सब कह रही हैं इसमें क्या है अगर भगवान का बुलावा आता है तो सब को जाना ही पढ़ता है ना एक्सक्यूज में हेलो कलाश उठाने की प्रक्रिया भी अपने हातों से करें सुबा को उठाएंगे या शाम को उठाएंगे अब उठने का समय भी तै करना ज़रूरी है क्या हां जी जाने से परने सब कुछ कंफर्म कर लेना चाहिए ना एक मिनट क्या हार भी पैनाएंगे हां अरे इतना सब करने की क्या ज़रूरत है हार के पैसों से आप किसी गरीब को खाना खिला दीजिए क्या हुआ है दुस्तारी कूब में यहां नहीं रहोंगी जाना जरूरी है बुरा मत माना मुझे जाना आपकर चलती हूँ हां हमारी फ्रेंग को यह तो जाना तो पड़ लेकिन 15 में लड़की मरने वाली यह पागल हो गया क्या कहा 15 तोला सोना देंगी मैं तो 50 तोला सोना लाई थी बहले रहे तुम दुले थे और मेरे बेटी के लिए इतना कम हापका चिला नहीं ज़िला नहीं जाता उपर से आपागलों की तरह हाज चोड़ दे बेटा एक ही तू मेरा इकलौता बेटा है ना तेरी शादी के लिए मैंने बहुत सारे सपने देखे हैं अगर तू पंदर दिन में मर जाने वाई लड़की से शादी करेगा तो मेरा दिल टूट जाएगा ना पापा आपने भी सबके ना कहने के बावजूद भी मेरी दोनों कान से बहरी मा तो अब जित क्यूं करें क्या हुए कुछ बोल क्यूं नहीं रहे हो जैसे बोलने से तुझे बड़ा समझ में आ जाए गा पागल कोई ऐसे देख लेगा तो पुरे परिवार कोई पागल संजेगा और तॉड़ दी बाप नहीं है एक पागल शब तुझे कैसे सुना ही दे यह सब मेरी हिगरती है अब कौन से खलती कि आपने अरे भापने इसे कब क्या सुराई देता है कुछ समझ में नहीं आता श्रोपने रेवें आता alright कि कर अ में एlike आता अ डाई सक्किन होगती है श्रोंग प्रहक प्रहपना सुर्शीutar है श्र premium मेर आता सुर्शीरप्स श्रहक नंख उ킨 ए ट 좋 Dziękuję यह्म है एार ख सुर्शीड़ सetrोष्बर्स सिते, सिते! आई, एल, ओ, वी, यू, आई, लाव यू, चलो लेखो, डर से इस लड़के की आखे बहार आ गई हैं, और इसके हाथ थार थार काप रहे हैं, और इसकी धड़कन मेट्रो रेल की तरह धड़क धड़क धड़क, धड़क, धड़क धड़क करके भाग रही है, क्या सर, डर क्या हम सब साइकोलोजी स्टुडेंस है जब एक मामुली से लड़के को एक खुबसूरत लड़की आके अचानक से आई लव यू कह दे तो रियाक्शन कैसा होगा यही टेस्स करें थे चहर में हजारो लड़के तुम्हें एक अकेला मैं ही मिला क्या कूल कूल सर टेंशन मत ल अपना नाम और नमबर तुम्हारे फोन में सेव करें हामखा गले पढ़ रही है ओके हैंसम बाई बाइव दूसरी दिन पो चल्ट चल्ट को पकड़ते हैं पंद्रा दिन में मरने वाली सारा से तु प्यार का इजहार करेंगा पर तुन्हें पांस दिन पहले ही वेस्ट कर हैं अब सिर्फ दस दिन बचे हैं तू अपने दिल की बात कब बोलेगा यार हाँ आज ही बोल दो वैसे मेरी कुणली के हिसाब से मुझे कोई सेकेंड ही मिलना लिखा है ठीरू यह मेरे लिए ठीक है तू जा यार पुजा के थाली देना एक जी सर एक सारा आ गई है अपने खुश रहो बेटी भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे लंबी उम्र किसको चाहिए चाचा दस दिन जीओ लेकिन शान से जीओ जीओ जीदी रहो बेटी मैं परिक्रमा करके आता हूं ताइं तरफ से शुरू करना स्वामी जी नमस्ते वो बगवान से क्या मांग रहे थे वो लड़का किसी से प्यार करता है और उस लड़की के पास सिर्फ 15-20 दिनी बाकी है लेकिन उसकी लंबी उम्र की मनत मांगकर वो ये पूजा कर रहा है ए हमें वो एक लड़का मिला था ना थिरू वो जैसा हमने सोचा था वैसा नहीं है यार बहुत अच्छा निकला वो तो ऐसा क्या किया उसने पर शिवानी के बारे में सब कुछ जाने के बावजूद वो उससे शादी करना चाहता है सच में हां यार ही इस रिली ग्रेट सार पापा कहा गए थे आप मेरी प्यारी बेटी सारा मैंने तुम्हें कहां कहां नहीं ढूंडा मेरी तो सांसे फूल दे सारा उस दिन अस्पताल में मुझसे वो मिलने आई थी न वो तुम्हारी दोस्त शिवानी जिसका तुम अपने एस्सोसीशन के जरिये ट्रीट्मेंट कर वा रही है उस लड़की से एक लड़का प्यार करता है और उसे शादी भी करना चाहता है वेट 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 उसने दारी रखी हुई थी क्या है येस थीरू हाँ वोई वोई मुझे भी ये बात अभी अभी पता चली वो उस लड़की से बेहब प्यार करता है बेटी उस लड़की का आज अपने होस्पिटल में आपरेशन है सर एक गुड़ न्यूज है वो जो पंदरे दिन में मरने वाली लड़की थी ना जब मैंने उसे तुम्हारे प्यार के बारे में बताया तो उसकी पल्स और हार्टबीट सब नॉर्मल हो गई है उस लड़की का मैंने आज यह आपरेशन किया था इस लड़की की उम्र बढ़ गई है सर सच में प्यार की ताकत मुझे आज समझ में आई उसने कुछ कहा क्या सर पहले तुम हुल ही चकी चक फिर मेरे बेटी ने खुद तुम्हारे बारे मुझसे बात की और उसे मना लिया ओ, सो स्वीट, अपनी बेटी को मेरी तरफ से थैंक्स कहना सर, मेरी बेटी यहीं खड़ी है, तुम खोदी उसे कह दो, बेटी, शिवानी का बॉइफ्रेंड थिरू, अच्छा थिरू है, हेलो, बहुत-बहुत शुक्रिया जी, एक्चुली, शुक्रिया तो मुझे आपका कर करना चाहिए, अच्छा थिरू, तुम से कुछ पूछना था, उस लड़की में तुमने ऐसा क्या देखा, उसकी खोब्सूरा शकल ने मेरा मन मोलिया, हाँ, आपकी हसी भी, उसकी हसी जैसी ही है, सही टाइम पर आगए हो, डॉक्टर साब, मेरी गर्फरन को भी साथ लेकर आए है, अरे बापरी, यह एंटिक पीस कौन है साथ में, डॉक्टर की बेटी होगी, शकल से तो नहीं लगती, शायद मापर गई होगी, हम यहाँ पर आए हैं, दो दिलों का मेल करवाने के लिए, तुम्हारे दिल में जो भी है, खुल कर बोलू, पहली बार मैंने तुम्हें जब दिखा था, मुझे तभी प्यार हो गया, लेकिन तुम हाँ करोगी या ना करोगी, दिल में थोड़ा सा डर था बट, तुमने हाँ कर दी, वो भी इसके समझाने पर, आज मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुशू, हाँ, अच्छह, इनके दिल में क्या है, इन्होंने कह दिया, तुम्हारे दिल में क्या है, वो तुम भी बूटा लो, दिल में चाहे छुआ है, आज मोगी हो लेकिन, एक लड़की के लिए, खुल कर, पुबलिक में, प्यार का हिजार करना देरा लेकिन नाखों में उमरता हुआ प्यार मुझे दिखाई दे रहा है नमस्ते नमस्ते आई आई नमस्ते लड़की के नय नक्ष तो बहुत सुन्दर है एक अच्छा सा दिन देकर शादी करवाने की बात करो ना कानपुर में हरता लेकिन इसे नाख थोड़ा कम सुनाई देता है लेकिन मोझे ठीक से सुनाई देता है आज दो परिवार कितने खुश्यां और उसकी वज़ा बस यह लड़की है जिसका मैं बहुत आभारी हूं सर क्या मैं उसके साथ एक मिनिट जाओ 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 थेक्स थेक्स थेक्ट एक जिस सो मच्छ थेक्ट त्यादेर्स हजार जड़ी तो कमाल के लग रहे हैंसरा इखो तो ही नगे या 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 दुबाई राजा ही बोल रहे है भाई इंडिया में इंडिया आने के लिए आप उनके पास टाइम नहीं है भाई भाई और बंटाए तु शादी के लिए रेड़ी तो है ना बिड़ो हां बिल्कुल साड़े साथ बज़रे लें अगर अभी है शादी की तो जिन्दे की बगार पचता आएगा नहीं तो वो आत्मात्या कर लेगी अशादी करेगा तो तुझा आत्मात्या करनी पड़ेगी लड़की तो है दिल्ली की पर रहती है चन्नी में ये उसकी फोटो इस चोकरी को रिजट करते क्यों यार क्योंकि आप उन बोल रहे हैं पर रिजट क्यों करूं सारा यहां पर भी सेल्फी हाट यहां से चल्ट कर सारा सारा पानी ते उसे आपने तो कहा था मेरी गल्फ्रेंड एकदम ठीक हो जाएगी लेकिन वो रोड पर चकर खाकर गिर गई लेकिन वो तो मेरे सामने बैठके मसाला डोसा खा रही है क्या मसाला डोसा ए छोले बतू रहने में थोड़ा टाइम लग रहा था इसलिए कैप में डोसा मंग आ लिया ओए डॉक्टर मेरी गल्फ्रेंड कंफर्म मेरे सामने है तूम कहा परो मेरी बेटी को लवर बोल रहा है इसका मतलब आपके डॉटर ही मेरी लवर है क्या कंफ्यूजन है अच्छी तरह बताओ कौन है बीटी और कौन है लवर यह तो बोल चुका है आप दोनों ही भटक गए हो डॉक्टर डॉटर लवर लवर सोच कर रही हो पंद्रा दिन में मरने वाली हो यह जानते हुए भी यह आपसे शादी करना चाहता था मतलब सोच लो आपसे कितना प्यार करता होगा पहली बार मैंने तुम्हें जब देखा था मुझे तब ही प्यार हो गया यह सब कैसे हुआ इतनी कम उम्र में आपके साथ ल नहीं इस बात को यहीं खत्म कर दो ऐसा बोलोंगी सूचा था लेकिन सच तो यह है कि थीरू पती के निवासी हमारे अपने गल्ली बॉय थीरू और दिल्ली की निवासी हमारी लक्षमी सोभाग्यवती कुईन सारा में लव आजकल होनी की वज़े से रब ने आज इंची जोड़ी बना दी है दोनों की इस लुका छिपी को देख कर हम सब आज यहां हाउस फुल होकर दोनों घर के बड़े बुज़ूर्गों के आशिरवात के साथ राजी खुशी से धूम मचा कर ये विवाह आज तै करते हैं संदी जी आप लगता है बॉरिवूर्ड के बहुत बड़े फैन हो आप सत्ति कह रहे हैं अरे हाँ मैं बताना भूल गया यह सारा की बहन है मेरी बड़ी बेटी गायत्री है और यह मेरे दामा डॉक्टर अरों थेरू ने अपने मेट्रमोरी कंपनी के जरीए अब तक 99 और अगले दिन सुदा ही शादी करवा देंगे क्यों ठीक है ना जब द्रदर को ब्रो कह सकते हैं तो दामाद को द्रो क्यों नहीं कह सकते मुझे एक आइडिया आया है अगर इस शादी को तीरू पती में रखे तो कैसा रहेगा अरे सम्धी जी वही तो कह रहे है अच्छा निमंत्रन भी छपाने की ज़रूत नहीं है सम्धी जी अगर पहाड पे खड़े होगे चिलाएंगी तो पूरा शहर वैसे ही आ ज़एगा राजा का फोन है बात कर सर मेरा दोस्त था दुबई से राजा हम दोनों बच्पन से ही बहुत जिगरी दोस्त हैं फ्रेंड के लिए जान भी दे सकता है ओई दुबई तो लव मैरेज करेगा की अरेंज मैरेज शादी करने का मतलब सर पट्री पर रखने के बराबर होता है अभी बेशक राज़दानी एक्सप्रेस आया या लोकल ट्रेन आया है परसो थीरू की शादी है या अशुब बातें मत कर शादी खुदेगा अब शगुने चुड़े है मेरी वाली आलगे रेज की है सिंपल एंड होमली फीदर आज कल की लड़किया बस आई फोन देखके समय इसर जुगाती है पता है तो उसे जानता नहीं तेरे को फोटो दिखाता हूँ देख देख कैसी लगी लव लिक्स नाम की एक वेबसाइड है थेटर बीच पार्क में जाने वाली पब्लिक के करतुते हैं मास्त में यह लोग रेकॉड करके वहां अप्लोड कर डालते हैं तेरी मैडम का यह वीडियो लीक हुआ है दुबा में होके मेरे को बता तुम लोग को नहीं पता ओए इंजे से डेड़ शानों को बजाना चाहि नहीं लगा गया कॉल नहीं लगा तो क्या लोग वीडियो रिकारड करके गंदी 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 गंद तू शुरू तो कर, आगे मैं समालूंगा, आचल चालू कर तू मैं तो पागल हो गया था तेरे जुटे प्यार में, लेकिन एक नहीं तुझे तो अनेक चाहिए न, तेरा जीजा आम की गुटली की तरह दिखता है, और तेरा बात, वो सिर्फ मेरा ससूर नहीं है, मेरे जैसे बहुत से दामादों का वो ससूर है, तेरे जैसे नीच खानदान मेरे जैसे ऊंचे खानदान का रिष्टा होने से अच्छा है कि हम जहर खाकर मर जाहे, पता है मैं कितना ज्यादा प्यार करता था तुझसे, उस दिन, नया फोन दिलातेवक कहा था कि पूराना फोन एक्षेंज कर, तुम्हें मन्जूर नहीं था, कह मैं पूराना फोन रख में आप तो उसका भेजा कि के अजूस्त है दस कि शिन्दकी के साथ कहल रही तह। बता है नंग कोन होता है कि यो आधक साव चलता है उसको बोलते आप दिक Suni कोगता हूं कौन है बे ए सुभा से तेरा फोन ट्राई कर रहा हूं बेटा पापा सम्धी जी बार बार फोन करके पूछ रहे हैं कि कहां हो तुम कब आओगे कौन कौन किसका किसका फोन किसका पापा इमेडियतलि स्टॉप द विडिंग शाधी रोकने को बॉझे पापा नए नी नी पुछे यह अब फोन जे में इधर रों व्हां क्या कर रहा है अब फोनला इधर पागल हो गया क्या अब अब आदे इसको कि यह ए यहले अभी जो आपने सुनी वो एक खोशाल हसी थी अभी जो हसी मैं सुनाने जा रहा हूँ सोचिए कि शादी से पहले दुलहन का फियर मेरे जैसे किसी स्मार्ट लड़के के साथ चल रहा हूँ और ये बात सबको पता चल जाए तो सारे लोग दुले बर कुछ इस प्रकार हसेंगे अरे सुनिये देखर आजू को कोई मार रहा है आपके बेटेने मेरी होनी वाली पत्ती के साथ अरे छोड़ो उसे आप जैसा सोच रहा है वैसा कुछ नहीं है मैं बच्पल से ही कई लोगों की नकल करता आ रहा हूँ मैं मिक्री में नम्मर वन बनना ही मेरा सपना था वो पाने के लिए ना जाने कितनी टीवी चैनल्स के चक्र काटे लेकिन मेरे टैलेंड की किसी ने भी कदर नहीं की मैं ठक चुका था हार मान कर परिशान होकर मैं आत्मत्या करने जा रहा था कि कि नो हाँ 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 अ हाँ हाँ और उस वक्त सारा मैडम ने आकर मेरी जान बचाए थी क्योंकि पानी में कूदनी के बाद मुझे ऑक्सीजन की ज़रुरत थी भीड में किसी घटिया इंसान ने उसे शूट करके इंटरनेट पर डाल दिया लेकिन उस बात के ज़रा भी परवा किये बगएर मुझे चैनल में चांच दिलवा कर सारा मैडम ने मुझे एक नया जीवन दिया आज मेरे तीन सो टीवी पर चल रहे हैं बेटा तुम्हारी शादी होने से पहले ही उस वीडियो को जिस घटिया आगमी ने तुम्हें दिखाया है वो कमी ना अगर मेरा हाथ लग गया ना तो चपल मार मार कर उसका सरगनिया कर दोजे अच्छा किया वेटा गलत कदम उठाने से पहले दिमाग शांत रखकर यहां चले आए अगर बिगड़े हुए किसी दोस्त की बातों में आकर रात में दारू अरू पी कर लड़की को गालिया देदी होती तो आज तुम्हारी शादी टूट गई होती अपने तो पहले ही बोला था भाई लोग कि अनाश्य में कोई भी मेसेज मत करना कोई सुनता है नहीं मैंने भी अच्छी तरह से चांबीन करके फोन करना ऐसा कहा था शायद नाश्य में भाई नाराजम तो भाई आप उने तो बस अच्छे दोस्त होने का फर्ज निबाया भाई गुज्सा मत करें फेख दे उसको छोड़ दे धी धन्रक भाई नश्य में कोदियां हो जाती है इससे मार कर भी क्या कर लूँगा अभी तक तो वह मैसेज भी देख चुकी होगी है मेरी शादी की तो बैंड बच गई यह सब इसकी वज़ा से हुआ है अगर वह अच्छे से बात करें इसका मतलब उन्होंने मैसेज देखा ही नहीं है और अगर वह गुस्षे में बात करेंगी तो उसका मतलब तो काम तमाब तो भी तुझे तो काट कर दूंगा मैं अपने फोन उढ़ा लिया मतलब अभी देखा ने बात कर अलो बात कर बात कर अरे त्रो कहा हो आप कहा है जी तिरुपती जाते से में राष्ट में माता का मंदिर आता है तो पूरे परिवार से में भवान के दर्शन करें हम यहां रुख गए सारा को अच्छा लड़का मिल तो इसी मंदिर में आके नंगे पैर दीब जड़ाके सारा अनदान करेगी ऐसी मनत मांगी थी और आज वो दिन आ गया मैं सच में बहुत खुश हूँ भगवान से मैंने एक अच्छा सा दामाद मांगा था लेकिन उसने तो मुझे एक अच्छा सा बेटा दे दिया बेटा अरे है यादा है एक बात बोलू भुरा होत मानना हा एक छोटी सी हेल्प चाहिए आते समय तमें नारूर आंदरा के बॉडर पर रोड के किनारे एक छोटी सी इडली की दुकान है वहांका मसाला वड़ा बहुत ही फेबस है दो प्लीट कडक मसाला वड़ा और नारेल की स्टाइल में ससो का हो या ससो और चल्दी से मेरे लिए वड़ा लेके आजाव हां ठीक है ससो थिरू तू परिशान मत हो यार इस मैसेज को सारा ना देख पाए उसके लिए एक आसान तरीका है एक्चुली डिलीट फॉर एवरीवन नाम का एक आप्शन होता है तू फोन में मैसेज को डिलीट कर दे उसके फोन से भी मैसेज डिलीट हो जाएगा अरे यार इतना तो मुझे भी पता है सिर्फ एक घंटे के अंदर डिलीट होता है पूरी रात निकल चुकी है अब डिलीट नहीं होगा बस क्या रात को फूल टली होकर अगर सो जाएगे तो फिर रात तो पूरी निकल ली जाएगी जी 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 कितने बेशरम बेवड़े हैं ये तो गुस्ता मत कर थिरू फोन दिखा ये देख अभी भी सिंगल टिक है मतलब मैसेज तो गया है लेकिन अभी तक सारा के पास पहुँचा नहीं है ठीक है ना अभी काम कर देख तेरे ससूर जी को यहां से तिरुपती मंदिर प से पहले पहुच कर सारा के फोन से मैसेज डिलीट कर देते हैं सारी परिशानी कर दूसरा रस्ता पकड़ेंगे तो तीरुपती पहुचने से पहले इसा मैप बता रहा है भाई कुछ कर दो पहाई क्या गाना है भंटा है, बुरे काम का बुरा नतीजा, क्या लिरिक्स है, क्या म्यूजिक है वा, मज़ा आगे, अभी पीच में म्यूजिक भी आएगा सुनना, यह क्या कोई नमकिन चबा रहे लाए क्या, लुग उस्टे में दाज चबा रहा है, सौरी हाँ तेक तेक नेक्स राइट, देसिनेशन विल बी ऑन दे राइट, ओई दुबाई, मैप में तुने सही रास्ता डाला है ना, इससे पहले तुने यह रूट बगड़ा था ना, बोल, आईला, कुछ दिन पहले ही तो, पूरे 25 साल पहले, मम्मी पापा के साथ, आप उन तीरूप आपको लाजाना है, हमारी गारे को चोड़ देगी, आपको लाजाना है, हमारी गारे को चोड़ देगी पकवान, ब्ल्यू टिक मत होने दिना, वो वाट्सप आउन ना करें, वो मैसेज देखने से पहले, हमें पहुंचना है, आप पहुंचना है यार थिरू हम आदा खंटा लेट चल रहे हैं, अब तक तो वो लोग वहां पहुंच भी गए होंगे सर, तिरू पति यहां से कितना दूर है, लगबाग 15 किलो मेटर होगा, थोड़ा थिर, चलाएएना सर, प्लीज, प्लीज सर ए तिरू देख, तिरू पति हम पहुंच गए, ए भगवान ख्रिपा करना होगा हंदो, वो रहा होटेल, टिक लेफ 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 क्या क्रिस्पी बड़ा और चटने लाने के लिए का था ना लेके आयो ना कववा उड़ा कर ले कर गया कंवा उड़ा लाके लेके ले गया एक बड़ा तो सम्हालने पाए तुम मेरी बेटी को कैसे सम्हालोगे है चोड़ो माफ किया है सारा बाई क्या इन लोगों को खुछ देखे लगता है कि मैसेज अब तक देखा ही नहीं है तो कमी ने मुल अटका कर क्यों बोल रहा है ठीरू हाई पापा हाँ गावा ठीरू क्या ही यह सब तुमने ऐसा क्यों किया हम दोनों के बीच यह सब बाते कब से आ गई हाँ इस तरह का घटिया मैसेज छे तुम्हारे पापा ने एक हजार तिरूपती के लड़ू क्या ओडर कर दिये तो वो सुनाने के लिए देखो किस तरह का मैसेज भीजा है जो का मेरे पापा को करना चाहिए था अगर तुम्हारे पापा ने कर दिया तो उसका इतना बड़ा बतंगर बनाने के क्या जरूरत थी हां मिल्कुल सही बोला मेरे पापा ने इतना घट्या मेसेज भीजा पापा दो मुझे फोन दो बैटरी खत्म हो गई तो मैं जरा सुनो तरो तिरूपती के मिठाए वाली दुकान में लड़ू बनाने वाला इंचाज रमेश मेरा क्लोस प्रेंड है अगर तुम्हारे पापा न को बोला था वो बिल्कों ने कर पाए एक वड़ा तक नहीं लपाए तूं ससुर को भूल गए लड़की को मत भूल जाना अबास बच गया फुल स्टॉप डालने के बजाए कॉमा डालकर भगवार ने तेरी कहानी पचाली अब ही तो तो बच गया भाई लेकिन उसका फोन लॉलिंदा तो नमस्कार आए अब ने लड़ू तो ओडर करेंबें स्टमधों क्या बोल यह यह जब चेस्ट करके देख लो मेरे रूम में भीजवा देना क्या हुआ जुपके से चार पांच लड़ों के रूम में भीजवाने हैं जुपके से बोला तो इस चिला कि आप भाग रहे हैं अशा बेटी पापा को लेकर सेवन फ्लोर पे चली जाओ तुम्हारा रूम 37 और गैध्री तुम्हारा टो बहुत ही ऊपर है क्रूजर हो या सेकंड फ्लोर मिल जाता है अ क्या तुम्ने आपने बहुत खर्चा कर लिया में तो दंग रहें आप जैसा सासूर मिलना बहुत मुश्गील है सासूर थैंक यू थैंक यू थोड़ा खर्चा बचाने के लिए क्यों न मैं सारा के ही रूम क्या बोला तुमने 801 रूम नंबर मेरा है खाना लगज़े तो बुला लेना 801 भी अच्छा है यहां से 302 अभी खाली हुआ इसा है थैंक्स मेरा हो लगज़े पास रख्योग मेरा थास रख्योग वेल्कों पन्हों दोट भुञाँ कई अकाई अर्दा चुट टएफ और्दा大概 लिड दे में लोड़ा शות देंगे την यद existe मत्षादा पाल दो तो तो एक बिल्ली की पच्ची निकली मैं तो पागल हो गया था तेरे जूटे प्यार में लेकिन एक नहीं तुझे तो अनेक चाहिए ना ए तेरा जीजा आम की गुट्ली की तरह दिखता है और तेरा बाप वो सिर्थ रौक सजु नहीगे है नशुस्ट मेरा जैसे बहुत से तामादं का वो सचुल है तेरे जैसे नीज खांदान से हम जैसे हूंचे खांदान का रिष्टा होने से अच्छा है जर क्या हो कि हम सहर खागामर जाहे पता है कितना जैदा प्यार करता था तिक्से शर्म नहीं आती तुम्हें कितना भरोसा था तुम पर सपना देखा कि शादी तूट गई क्या छी फोन कुछ देर बाद वो मेसेज देख लेगी और जो सपना तुमने आज देखा है वो सच हो जाएगा उसके बाद तुम्हें और कोई लड़की ढूने की ज़रत नहीं है मैं शादी का जोड़ा साथ लेकर आई हूँ ओ जी शादी कर लेंगे थिरू हाँ मैं अपने फ्रेंड्स को रसीव करने जा रहे हूँ हाई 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 सारा कब आये तुम लोग अभी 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 नमस्कार बुलिए सर अच्छुली मैं शादी का दूल्हा हूँ शादी मेरेज मेरा कुछ सामान गलती से रूम नूमर 317 लड़की के रूमें सब्सक्राइब है वो आपको दातुन की की तो अगर तुम दोनों का अकेले में बात करें तो रिसेप्शन पे बात करो हौल में बात करो या फिर मेरे रूम में आके बात कर लो के शादी होने थे थोड़ा तो कंट्रोल कर ले या क्या थी रूम में चल कर बात करते हैं पापा ने अभी तुम मेरे रूम में आ सकती हो नहीं जो भी है यही बोलो एक मिनिट मैं इसको बातों में लगाता हूं और तू उसके बैग मैंसे चाबे निकाल अहां अहां बताता हूं वो फूल है वो फाउंटिन है का पाकिंग ही भगवान इधर उदर हाथ घुमाने की बज़े सीधा काम की बात करो अधिरू कौन है फोन मिल क्यों नहीं रहा अगर हमारी शादी बिना रोगाउट क्यों होती है तो तुम्हारे मुंदन की मननत मांगी है पागल हो गयो क्या जबर्दस्ती बात करने के चकर सारा का रूम थर्ड फ्लोर पर है तुझे पीछे के रास्ते से फोन लेने करी थर्ड फ्लोर तर पहुंचना होगा ठीक है है क्या में तुम्हार थर्ड़hof multipर मिल्स यंदक धुक करे तुम्हार थुछ pretend करी में थ verd电े मां अ इसकती कि निआएषिध हरो कि मिल्स निवकला हो जिक है ये हिसकती है ये है ऩो धर थुम्हारoper एपने पर एपने करें आपके जल्दी से उपर आजा वहाँ जडी पकड़ा इसको पकड़ा पकड़े आप अधर प्लोर वही है थूज़ आंदर रहा होने रे तू मैं यहां का लोकल है मेले तू यहां पर क्यों आगे सर्थ तू कोई न्यूस रिपोर्टर ता रहे मेरा वीडियो न्यूस पर दिखाएगा संतों पर तुरा क्रकारे टीक सांता इस मflowing पर दिखाएगा टीकस न्हें सकता रहेयां संतों प्लोर छाठो क्लो अजे भी आप्लोर इसका वीडियो बनाता है सोन थेरा किस्केर रॉमेंस रोमैंटिक वीडियो आप मेरे फौन मैं अगर तुझ में दम है तो मेरा वीडियो न्यूज बेचला के दिखा मुझे में दम ही है पकड़ पकड़ तुरे को इस गां से शूट करेगा मैं आरे रोक तुँ भाग इदर रही है मेरे को साथ लेके चल पकड़ो कि अवा है बाग लिए तुरे को बचला के बदिए लिए बागा इस जारे को जारे वे ढही है इस रहाँ पकाश्व को अवा है इस साड़ी में मैं कितने संदर लग रही हूँ ना शादी के लिए एक दाम रेडी हूँ कौन है वहाँ मुमी दर्वाजा बंद हुआ इसक्षोमी इसक्षूमी मेरेज़। यह पून मेरा फोन? कौन हो? छोड़ा मुझे कौन हो? चोर कही के हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? अगर मेरे होने वाले पती को पड़ा चल गया तो वो तुम्हें मार डालेगा हुआ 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 काहा जा रहे हो? डीदी, डीदी, दर्मासा खोले हो चोर, चोर रुखो काहा भादिया? तीदी, अमेरे कमरे में कोई गुसाया था वो देखो, पाहा भाग रहा है सारा, अले, पकड़ो सारा पकड़ो हुआ हुआ वो हुआ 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 हेलो तेरो कहा हो तुम मैं भाग रहा हूँ तुम क्यों भाग रहे हो जोगिंग कर रहा हूँ जोगिंग दोपेंके एक बजए ठीक है सब छोड़ो एक रूम बोई ने मेरे कमरे से मेरा फोन चुरा लिया है आरे बापरे चोल वो हतरनाक हो सकता है उसका पीछा तुम मत करना एसा नहीं हो सकता मेरे फोन में बहुत इंपॉर्टन मैसेचिस हैं अरे वही तो प्रॉब्लम ह तुमने उसे देखा नहीं देख पाई लेकिन उसे मूँ छुपाने के लिए लामशेट डाला है और अब मतलब मतलब तुम चाकर रेस्ट करो मैं उससे देख लूँगा नो मैं कम्लेंग करने जा रही हूँ सब्सक्राइब करने वाले को पकड़ने के लिए तो चल दी से थर्ड फ्लोर पर आजा यही तीनों दोपैर की शिफ्ट में तीसरे फ्लोर पर काम कर रहे थे फोन किसने लिया बोल नहीं रहे हैं तो एक काम कर इन तीनों को पुलीस टेशन ले जाकर अच्छे से इनकी धुलवाई करवा खुद अपना मुग खोल देगे आपने सामने खड़े होने के बावजुद आप एक दूजे से फोन पर बात क्यों कर रहे हैं इन्हें कुछ नह दुबए राजा मुझे खुरना बन करो कहीं और देखो फोन स्रिच ओफ है फोन स्विच ओफ आ रहा है चोर अभी तक यहां होगा क्या वो चोरी करके भागया होगा थोड़ी तो अकल लगाना है मेरे परिवार की इसत का सवाल है पहले लड़ू के चिकर मामारी नाग खट गए और मेरी बेटी के कमरे से किसे ने उसका फोन चुरा ले मैं उसे देखुए सर मैंच रेडी है खाने के बाद देख हो हाँ सही का पहले खा लेते हैं आओ तुम लोग निकलो स्कूल में जब आप उन कैच मिस करता था तो तो मारता था ना तुन्हें फोन कैच नहीं किया हमेशा की तरह कैच मिस हो गया नीचे आके देखा तो फोन लेके कोई भाग गया ऐसे खड़े रहा हिलना नहीं हां तेरी मैंने जो आपको ड्रस दी थी वह वापस कर दीजिए ना प्लीज हमारा मोबाइल लेकर कोई भाग तुझे ड्रस की मैंने उसे भागती हुए देखा है यहां कि सारे चोर मोबाइल चुडाकर किंग मोबाइल शॉप में बेचते हैं आप वहां जाईए आपको फोन मिल जाएगा यही सारा का मोबाइल है थैंक गड़ इधर ला पहले मैसेज डिलेट करता है यह आईफोन का आईशिक्स मॉडल है तीस हजार रुपे देने होंगे क्या सर इससे कम में तो नया फोन आ जाएगा सर तो जाकर नया करीद लो भाई यह फोन हमारा ही है ए भाई देखो जिस लड़की से इसका लगन होने वाला है उसका किसी के साथ चकर चल रहे लाई है सो सब्सक्राइब करें तो आप मुझे मार लो वहां सब वेट कर रहे हैं सर बहुत बेइज़ती हो जाएगी सर प्रीज सर अब यह तुझे पहले सोचना चाहिए था है यह फोन तुझे नहीं जिससे तेरी शादी होने वाली है यह उसे ही मैं मेरिज गिफ्ट के तौर पर दूँगा शादी के मंड़प में मिलेंगे अजनती हो सांझो अजनती हो सल खुझे अवा यह वाड़ा शादी के नहीं पेख्ट को हुझे कर ग पहाँ लुज वहाँ हुई वहाँ वहाँ हाँ वहाँ वह क। वहा बहाँ वह द Kolleg म travel हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है अगरना वंजाएंगी आफ एक छोड़ा माहिए चल्व okay हमने जो वीडियो मेंसे सारा को बेजाता उसे मिला इनी देख तेरे फोन से सेंड या नहीं मिब्लूतिक दिखरा है याँ अभी फोन आघ्ला है सारा का फोन को मेरे पास है तो फिर मुझे सारा का ही फोन कैसे आ रहा है हाब आवाज कुछ अलग ही लग रही है इज़त भी कम लग रही है सारा बोल रही हूं बे साइकोलोजी स्टुडिन सारा मैंने अपना नाम और नंबर तुम्हारे फोन में सेव कर दिया है हां यह देख डबल आरे लेकिन मेरी सारा का ऐसे आरे है मतलब साइकोलोजी वाली सारा है मेरे दोस्त मेरी वाली सारा का जो मैसेज भेजना था वो तुन्हें नशे में इस सारा को भिज़ दिया है अपन नहीं आएगा अपन नहीं आएगा अपन नहीं तुम आरेगा अभी कटे नहीं हो बटी हो सच बोल रहा ह। कले लग अज आपन बहुत कुछ है भाई बात कर बात कर बात कर सारा हाव इस लाइफ मेरी लाइफ तो तुने बरबाद कर दी तेरे उस भेजे हुए मैसेज की वज़े से मेरी जंदीगी नश्ट हो गई है मेरी शादी के रेसेप्शन में मैं और मेरी फामिली सब कितने खुश से बता है लेकिन तभी तेरा वो भीजा वीडियो मेसेज आगया अबे ओ सारा मैं तो पागल हो गया था तेरे जुटे प्यार में लेकिन एक नहीं तुझे तो अनेक चाहिए ना तेरा चीजा आम की गुटली की तरह दिखता है और तेरा बात वो सिर्फ मेरा सासूर नहीं है तुम्हारे एक मेसेज की वज़े से मेरी शादी तूट गई मेरे पापा एक्स मिलिटरी मैन है मैं उस लड़के को जिन्दा नहीं चोड़ूँगा बचपन में जब जंगल में हम शिकार करने जाते थे तब चाहे कोई भी जानवर हो गोली मैं ही मारती थी ना शिकार किये बहुत दिन हो गए है मंटा है, खेलो ना दिखा कर डरा रेली है में तूने जो मुझे मेसज भीजा था ना वही मेसज अगर मैने तेरी मंगेतर को भेज दिया होता तो तेरी शादी की शहनाई नहीं मातम का शंक बज़रा होता तू जो बोलेगी आपन मान लेगा क्या हम इतने भी बेवकूफ नहीं है आपन में भी दिमाग है हां शंक की आवाज ऐसी नहीं होती है कि आपन तुम दोनों को समझा समझा के थग्या यार कि यह लड़की बहुत ही अच्छी है इसे कुछ में चुपा रहे भाई बोल दूं क्या क्या चोड़क मैं देख लूंगा थिरू दिलो जान से तुमको चाहत उस दिन तुमने इसको आई लोग भी बोला था तब ही इसका रियक्शन किया था याद है शहर में हजारों लड़के तुम्हें एक अकेला मैं ही मिला गया खामखा गले पड़ रही है खामखा गले पड़ रही है कितना प्यार करता है तुमसे तु सच्चे प्यार को चुपा नहीं सकता है इससे बचने के लिए सिर्फ यह एक रास्ता है इस मामले में इस दुबई से सह मत हूँ बस तो इसके हां में हां मिलाता जा बाकि हम समहाल लेंगे समझ गया ना सच बोल दे थिरू आज चल जल्दी से बोल दे तेरे घर वालों ने तरे लिए लड़की ढूंड ली इसलिए तु सारा से आई लव यू नहीं बोल पाया है ना तभी वीडियो भीज़ा बेचारे ने तभी इसके शाधी तुड़वाने के लिए तुने जान बुचकर नशे में आकर इसको वीडियो मेसेज किया था बोलना थिरू तो फिर वो गाली वाला मेसेज भेजने के बजाए सीधे तरह मुझे आकर आई लव यू क्यों नहीं कहा दिया तुमने वो क्या है ना जो वीडियो पेचा था उसी का मतलब समझा सकता है नए सवाल के जाब के लिए टाम लगेगा तेरे लिए एक और शॉकिंग यूज है क उसे सुनकर तुम्हारे होश उड़ जागी है अरे भावरे तीरो तुम्हारे भाग रहा है लाव थिरो कमी यार गलती करके ऐसे भागना नहीं चाहिए यार फेस टू फेस प्रॉब्लम सॉल्ब करनी चाहिए यह जिससे शादी करने वाला है उसका अल्रड़ी किसी के साथ टाका बिढ़ा हुआ है राजा मुझा मत रोग सची तो है और आज उस लड़के को यहां बुलाकर हम इसके मंगेतर के शादी उसके लवर के साथ करवा देगे और कल तुम दोनों की सब कुछ रहो देट्स ओल थिरो तुम कितने भागिशाली हो कि तुमें इतने अच्छे दोस्त मिले है इसको तो कदर इच नहीं है जो एंट तक सेम पिंच अच्छी जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था ना तभी तुम मुझे पसंद आय थे उस दिन मैंने टेस्ट के लिए बोला लेकिन आज मैं तुम्हें सच में I love you कह रही हो मुझे नहीं पता था तुम इतना प्यार करते हो कि शादी रुकवाने के लिए मों मैसेज भेज दिया तो वो है मंगेतर दिखने में तो कोई भल बेचने वाली लगती है उसका बॉइफ्रेंड अम्रूत का ठेला लगाता होगा उसे बता दो वो उससे शादी कर सकती है शक कर रही हो न तुम मुझे पर शक करना भी चाहिए तुमें वह लड़की कौन है उसने मुझे गले क्यूं लगा यह पूछना चाहिए जिसका जवाब मुझे तुमें दिना है क्यूं गले लगाया उसे तुमें ऐस에 चल्दी चल्दी मत पूछो मुझे थोड़ा सोचने क क्या सोचना है वैसे तुम्हारे वो दोस्त कहा है दोस्त की बहनी तो है वो क्या भगवास कर रहे है थिरू हाँ धिरू, धिरू, जो चिन्न में रदा था हे भगवान हे भगवान, हे राम कोई उसे धोका दे कर छोड़कर चला गया है उसे छोड़कर? इसी तो देख कर यह उल्टी आ रही है हाँ बेचारी पेट से इसलिए उल्टी तो करेगी न उल्टी पागल पेशन की तरह बात के दबत परोगे पागल इस वज़े से वो बेचरी पागल हो गई है आज कल हर किसी से मुझसे शादी कर लो मुझसे शादी कर लो कहती है उसके भाई का दोस्तु मैं मुझे भाई ना समझकर मुझसे शादी करने को कह रही थी लेकिन तुमने मुझ मेरा दिल तोड़ दिया सारा तुम अपने दोस्त की बहन के लिए इतना बोज ले रहे हो यूर रियली ग्रेट हेलो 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 सब्सक्राइब नीचे गिर जाओगी गिरने वाली थी लेकिन थेरू ने मुझे बचा लिया मेरी जंदे की सवार दी उसने आँ हाँ सही का थेरूने इतो बचारी सच में पागल है मैं तो यहां थेरू को गोली मारने आई थी अच्छा फिर लेकिन थेरूने मुझे गोली मार दी I love you थेरू I want to marry you पागल बचारी कुछ भी बखे जा रही है वाव कल मैं थेरू से शाधी कर रही हूं थेरू, I want to marry you पिस्तोल हमेशा साथ मेरे दी है आचाया आचाया भूमके भूमके आचाया आचाया में ज़िया जल आचाया आचाया बच्वर्ट अचाया यह थो फॉन में में म्याज़ूमँ sz DA में एंचाया सेलफ होन तुम्हारी आखो में जासी की रानी वाला घुस्सा है विरंगना फुलन देवी की वीरता है चीते की चाल है तुम्हारी उडान में बास से भी उची उडान है एक लड़की को बिना बताए दो चोर उसका फोन लेकर भाग जाए और मैसेज को डिलीट कर दें तो लड़की का क्या होगा यह हम सब को देखना था वाव सूपर मेरी बहादुरी इतनी पसंद आई यह तो कुछ भी नहीं था मुझे तो और भी कला आती है कौन सी चित्र कला है नहीं हातों की कला दो तो आप लिए इने तूने बुलाया मैं पांगर लुना आए फिर्व यू रख अलब करना था यह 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 तो लिए जैब लुदार इने तूने बुलाया अले पांगला ना थिर्व आलव यह है दो यूदार लोभ यह है मुझे पहले बताव रहा हूं उससे क्या बतारे हो वह पागल है क्या मैं पागल हूं तुम पागल में बात पागल है छो हम मंड़ंप प जा रहे हैं मुरूत का टाइम होगे आ जाओ लगता है तो उससे शादी करके रहेगा उसका लवर का है हां उसे ढूंड रहे हैं कहा है कहा है शाम शे बजे से पहले वो यहां नहीं आया ना नहीं आया तो तो तेरा वो मैसेज दिखा दूंगी हेरो शुरू सही मैं चाहती थी कि यह शादी तूट चाय लेकिन निलन्यान वे शादी शादी तूट चाय लेकिन शादीं को अच्छी तरह से करवा कर तुम्हारी खुद की शादी में इतनी परिशानी आओ एक जूट को चुपाने के लिए हजारा जूट बोलने से अच्छा है कि सारा के पास चाकर उसे सब सच बता दो वो सरूर तूम्हें माफ कर देगी जूट कर दो बोलने से अच्छी तूम्हें माफ कर दो अच्छी तूम्हें लिए शादी तूम्हें कर दो नहाँ है, पिस कर दो के बहुता है, झा कर दो मुझा से लगा कर दो था अंकल सारा का रूम सारा के क्लास में टोगया जी आओ आओ बिटाओ सुनो सीधा दाकर वहां से लेफ्ट लोगे तो सारा का रूम सामने दिखेंगा मैं किंग मोबाइल से आया हूँ जी कहिए तुम्हारी माँ के दूद में जहर है ऐसा कोई तुमसे आकर कहे तो तुम्हें कैसा लगेगा थिरू ने मुझे पर शक्किया ये सुनकर मुझे भी वैसा ही लग रहा है मुझे पर शक्किया ये सुनकर मुझे जहर है मुझे पर शक्क करती तो समझ सकते थे पर कितना भरोसा करती है मेरी समझ में ने आता कि क्या करो अगर ये सच सारा को बता चल गया तो वह मर चाहेगी या और खुद नहीं मरी तो तुझे मान डालेगी ये फंक्शन में सर्फ दो ही गंटे बचे हैं उससे पहले तेरी वाली सारा का लवर जिसका तेरी जूटी कहानी के मुताबिक सारा की साथ अफिर चल रहा है उसे कहीं से लाना होगा सबजी की गाड़ी आ रहे हट जाओ आने दो आने दो आने दो ये कहां से आ गया उस दिन मेरी धुलाई की थी आज लगता है सुखाने के लिए आया अरे ममी चलो चलो बाई शाब निकलो यहां से बेस बदलने के कारण मेरे को पैचान नहीं पाया तो मेरे को केला अभी चाहिए कि बाद में दू मोटा भाई माफ करी दो मोटा भाई बुलेटी मेरी पत्नी ये मैं लोगों को बोलता रहता हूं क्यूंकि बुलेट का इंस्टॉलमेंट नहीं चुका पाया तो वो मेरी बीवी को उठा कर ले गए ये बात सुनकर मेरे संसू होंगा वो तुम्हें करना होगा तिरू विट सारा एस डबल ए आरे आना चाहिए था कोई बात नहीं चेंज करवा दूंगी उसकी मंगेतर का लवर तो कहीं दिखाए नहीं दे रहा हूं सक्सेस कौन है जोकर मेरी मंगेतर का असली लवर ये है मेले में गुबबारे बीचने वाला लग रहा है यह मुटा भाई चलो ठीक है सारह जैसे छिपकली के लिए तो सई है मुटा भाई लवर के बारे में बोल रही है चुपचप के हो सुन रहा है मेडम मेरे लवर सारा कुलफी की तरह मस्त लगती है तमाटर की तरह लाल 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 दिती है पपी ते की तरह एक दम ताजी लगे है क्या भाई बोलू तो मारते हो नहीं बोलू तो भी मारते हो मम्मी आपने भी मारा प्यार का मतलब आखरी दम तक साथ निभाना होता है अपनी प्रेमिका को किसी और के पास गिर्वी नहीं रखते मेडम गिर्वी नहीं रखा था लोन लिया था अबी क्यों मारा सिर्फ अकेला फील करने ही काफी है क्या सारा कौन है तुम्हारी प्रेमिका है अपनी प्रेमिका को बाइक पर बठा और भाग जो यहां से वाई की वज़े से अफो प्रेमिका को उठा कर ले गए है तो यह ले कर जाने वाला है यहीं कहीं पर होगी वह तो बीग बॉस के आजैसा है ना कहीं बाग सकते हैं ना छुप सकते हैं ये कहां बज़ा दिया प्रभू दिया था वो हजम नहीं हुआ क्या चैन्णाई में क्या दिया था यह बता उस दिन दो डर कर भाग गया था आज बड़ी हिम्मत दिखा रहा है यह प्यार की ताकत है जिससे प्यार करते हैं चाहे उसे कितना अब गुषसा हो जाए लेकिन वह सामने दिख जाए तो गुषसा ठेंड़ा हो जाता है प्यार अहां प्यार दुना में मैं पहला एक्टर हूं जो सीन जाने बिना ही एक्टिंग किये जा रहा है वो चोरी करके कहां भागी है उस तरह होगा किसे डूंड रही हो अपने पती को वहां वो रहे मेरे पती है तो वह आपके पती है आईए मैं लेकर चलता हूं मुझे छोड़ो भाई शाम की बस से में गाउं चलता है पता है कौन है यह तो वही होटल वाली लड़की है यहां क्या करने आई है अरे यह दोनों पती-पत्नी है पती-पत्नी पती-पत्नी ससुर जी यह ना अगर जरा सी भी शांट पती दिखाए तो वो विडियो इनके ना पती तो मुझे यही लग रहे है तो मुझे याद है तुम चुप-चाप क्यों खड़े हो बोलो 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 अपना भूँ खोलो चलो बोलो जल्दी मैं गुजराच से आया हूँ मेरी बुलेट और पत्नी सेट के आल लिए वाला नहीं सच वाला सच बता तू तू इनके घर में कई सालों से किराय पर रह रहा था इसलिए इन्हों ने तुझे अपना घर वाला समझ लिया घर गर खेलते-खेलते अरे एक मिनट किराय के घर मे रहने वाला घर वाला कैसे हो सकता है अब यह अपना दिमाग क्यों चला रहा है अब मैं समझ गया अपने पती को मेम साब ने अपने घर पे किरायदार की जैसे रखा हुआ अब ते रोगों क्या हुआ अब इस सीन में मुझे क्या करना है मैं कंफ्यूज हो रहा हूं आजा कुककर में पहली सीटी बजी मतलब चावल पके नहीं है तीसरी सीटी बजी मतलब समझो चावल गल गए लेकिन इन दोनों के बीच वाली घंटी जो कच्ची पक्की होती है उसकी जो आवाज होती है ना वही तुझे देनी है मतलब कच्ची पक्की ट्राइ करता हूं आज इसको बताएगा इमेले पकोड़ा नाइडू जिन्दबाद स्टोल राख तेरह और उस लड़की का वीडियो मेरे पास है जी लेकिन एक छोट से प्राउब्लम है तेरे को फिलेश बैक में लेका जाता जी फस गया ना पकड़ उसको और अच्छे से पकड़ इस बालू को मैं कहीं देखा है जी तुहीं तो है वो उसका विडियो लेने के बचाए अपना ही विडियो ले लिया है मेरा मिनिस्टर बना कानफर्म जी मेरा वीडियो मेर को तेह दो मैं ऐसान बंद रहेगा अगर तुम मेरी मदद करेगा तो पक्का उस लड़की क साथ तुमारा सैटिंग करवा देगा चल बोल क्या बोलता है वीडियो तेह देगा ना क्या सोचता है जी अगर सारा ने दीख लिया तो अब लगता है दुनिया भर की सारी परहिशानी तेरे सर पे गिरने वाली है समहाल लेना भाई शक कर दीओ मुझ पर एक मां के दुद में जहर था सुनकर कैसा लगीगा तो तुमने सुन गिया था सोने की जांज घिस कर करनी चाहिए लेकिन त तुमने से क्या तुम क्या बोलना चाहते हो बोलो मैं सच कह रही हूँ तुम्हारे बारे में चाहे मुझसे कुई व्याकर कुछ भी कह मैं विश्वास नहीं करूंगी गुट गर तुमने इस बात कर कभी फाइदा उठाया तो यह थीरो की गल्फरेंड है क्या भगवास कर शी इस माई गल्फ्रेंड तुम्हें प्रूफ चाहिए है ना रुको यह देखो देखा ना थपड़ नहीं मारा चीनल के लिए तुछ नहीं बोला अंदर चल तुझे बताती हूं वैसे बेबी मैं क्या बोलगा हूं कि है सौरी आजयर अगर चाहती हो कि मैं तुम्हें माफ कर दो तो मुझे कुछ देना होगा अमुरूद लाती हूं एफ है अरे यार जिन होटों ने मेरे बारे में गलत बोला है मैं चाहता हूं वही होट मेरे होटों से मिलकर पाँच मिनिट तक गिड़ गिड़ा कर माफी मांगे इसे इंग्लिश में लेकपीस कहते हैं लिपकेस कहते हैं मतलब किस के लिए इंतजार कर रहा होगा ये भी चलेगा पापा पापा बेटी इन दोरों की एंगेजमेंट होने वाली है सब लोग देख रहे हैं बेटी एंगेजमेंट खतम होते ही तुम दोरों की शादी करवा देंगे अब उट से होना आजाओ जी जरा सुनिए मैं शादी करने वाली हूं इन से और आप शादी करने वाली हैं उन से इसके दमाग में गोबर भरा हुआ है क्या ये तेरा होने वाला पती है जी ये नहीं ये आपका पती है ये तेरा पती है यह ही वह मेरे पती है है पुष्पा पुष्पा मेरी जान मेरी मिसाइल मेरी हतनी मेरी कूल पी पुष्पा कितनी बात मीली 10 नाई नहीं है क्या डस्क लगी हुई है पुष्पा शेट ने तुझे छोड के से दिया मेरी शकल देखते ही उसरे मुझे वापस भेश दिया मतलब उसका डेस मेरे से बहुत अच्छा होगा पुष्पा आज बुलेट पे नहीं तुझे साइकल पे डबल सीट घुमाऊंगा यह कौन है आमारी बुलेट चे अच्छी आमारी पत्नी इचे तो फिर यह तो फिर यह सोरी लेडिस तुम दोनों डुपलिकेटो यह मेरी ओरिजनल पत्नी है तो जब मुझे पूछता तब सर क्यों हिलाया था मैंने खुच से नहीं हिलाया यह सब करने के लिए मुझे उसने कहा था चल पुष्पा अभी क्या यहां इसके लिए आम बात है इस वीडियो को देख लीजे इस फोन पर अकेले आप देखकर क्या करेंगे उस टीवी पर चलाएंगे तो सच्छा ही सबको दिखेंगे निकल ले भाई तो यहां से अब मेरी जांत सारा आए लव यू टू मच थ्री मच फोर मच फाइ मच जब तक जिंदा हूं तब तक मच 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 तेरी बेहन तो साक्षा तोई देवी है और तेरे पापा मेरे सासूर नहीं है मेरे भी पापा है तुम्हारे जैसे खांदान से मुझ जैसे गदे का रिष्टा हो रहा है कितना भागेशानी हूं मैं मैं इसके लायक नहीं हूँ देखिए भाबी थीरो भले ही अब आपका पती हो लेकिन उससे पहले मेरा बड़ा भाई है हमारे इस भाई बेहन के रिष्टे के बीच कोई भी नहीं आ सकता मौउआ तुम? तुमरे पापा? तुमरी बहन तूम सभी लोग इतनी अच्छ बहुत अच्छ बहुत अच्छ बहुत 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 अच्छ कल तुम तीनों की बाते मैंने सुन ली थी तुमारे भेजेगे मेसेस की वज़े से तुमारी शादी न तूट जाए मुझे डर था तो सारा के रूम के डुप्लिकेट चाभी लेकर मैंने चुपके से उसके कमरे से उसका फोन उठा दिया और उस वीडियो को डिलीट करके उसमें नया वीडियो डाल दिया इतने सालों से लोगों की नकल उतार रहा था आज पहली बार मेरी इस काभिलियत के वज़े से किसी की शादी तूटने से बच गई अबे ओ सारा तू तो एक बिल्ली की बच्ची निकली प्रिजांत सारा आई लव यू तू मच्च थी मच्च फॉर मच्च फाइ मच्च जब तक जिन्दा हूं तब तक मच्च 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 नहीं नहीं यह गलत वीडियो है ओरिजनल वीडियो में यह आप सब लोगों को गंदी-गंदी गालिया दे रहा था जरूर कोई कड़ बड़े मेरा मेरा भरोसा कीजिए प्लीज अम टेलिंग दियुद बेटी इतनी हाइपरटेंशन को लेती हूं तुमारे दिवास भी असर पड़ेगा हम बैठके बात करते है ना या फिर एंगेज में ख़त होने के बात-बात करेंगे भागल संजाय क्या है देटी तुम्हें सब मेरे ली अपसेट हो या फागल नहीं हूं परोसा कीजिए मैं भागल नहींहिं अँग को अब ही ुआ तुम बताओ, क्या तुम्हारा भी फर्स्टाइम है यह क्या कर रही हो, तुम्हारे इस तरह मरने के बाद मैं शादी करूँगा, क्या उस दिन गन के साथ कितनी जोश में थी, मैं तो डर गया था क्या स्टाइल था यह स्टाइल नहीं पागलपन है तुम जैसी पढ़ी लिखी कावे लड़की प्यार के लिए सुसाइट करी हो उससे तो अच्छा है कि तुम मुझे ही कोली मारतो मैं मानता हूँ मैंने जूट बोला वो बहुत भरोसा करती है तुम एक साइकलोजी स्टूडेंट हो अगर हमारी शादी रुख गई तो सारा शाहिद मर जाएगी अब आगे तुम्हारी मर्जी सोच लो एक लड़की बिल्डिंग की चट से सियुसाइट करने की कोशिश करेगी तो लड़के का रियाक्शन क्यासा होगा आज देख लिया मैंने अपना फोन दो मुझे दो ना सच कहूं तो तुम मेरे टाइब के ना बिल्कुल भी नहीं हो इसलिए अपना नंबर डिलीट कर रहे हूं अब से तुम्हारी लाइफ में सिर्फ एक ही सारा रहेगी आपी मेरेड लाइफ थैंक यू बिना बोले आपूं तुम्हारी भाग करा गया यह तो उठाई नहीं रहा है अरे भंटाई फोन तो उठा तेरे से बहुत ही इंपोर्टन्ट बात करनी है तु जब तक फोन नहीं उठाएगा आप उन ट्राइक करेगा इस दिन के लिए मैंने बहुत पापर मेले हैं जबता हो बाता है तु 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 बॉआ में ना एक टेमेलो स्ट्रीट ता सु वहाँ चतनी करके एक रेस्टरेंट है उसके फिश के पकोड़े बहुत फुपाफु बैजबके है आते सुमें कर शिकम तीन चार प्लेट तो पैकर वाके लिए ठीक है रहा है ठीक है बाइए अम्रूर एई तुम्हेला दोस्त दुबाई राजाक सुरी बच्ची बिना बताया अपन वट लिया उधर से आपने बताया था ना कि दुबाई में आपनका बड़ा चार होटल है अब बेटा इतने दिन बाहर रहेगा तो काम कैसा चलेगा इसलिए आज वापस आकर ओफिस में सबकी रिपोट ले रेला है पताया ना अचा अगर उसने वह गालियों वालग वीडियो देख लिया ना तो तेरा गेम खलास भाई भले ही उसकी शकल फूल जैसी खूपसुरत हो लेकिन उसका भेजा तो हांड्रेट परसेंट खाली है भाई तिरू बातरूम हो या बेडरूम हो डेली एक बार साफ करो तो ही एकदम क्लीन रहेगा ठीक उसी तरह तेरा दिमाग भी एकदम क्लीन रहना चाहिए और इसके लिए सारा को वो बेजा हुआ वीडियो है तुझे हर दिन सुबा उठते ही देखना ही होगा जिससे तु बादे वाला ही होता है फ्रेंड अबे ओ सारा मैं तो पागल हो गया था तेरे जूटे प्यार में अब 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 अब